टी आरपी वाला टॉप शो ये रिष्टा क्या कहलाता है में अभिमन्यू का खूबसूरत किरदार निभाने वाले अभिनेता हर्षद चोपडा उन फेमस अभिनेताओं में से एक हैं जिन्होंने हर एक आक्टर और अक्टरस के साथ मिलकर अच्छे से काम किया है और ये हमेश सभी के लिए ही लखी साबित हुए है लेकिन दोस्तों कि आपको मालूम है कि सभी के लिए लखी साबित होने वाले हर्षद चोपडा के लिए भी टीवी की चार खूबसूरत अभिनेत्रियां इतनी लखी साबित हुई है कि उनकी वज़े से ये आज बहुत बड़े मुकाम तक पहुँच चुके हैं तो चलिए जानते हैं आखिरकार कौन-कौन सी है वो एक्ट्रिसेस जो अभिनेता हरशद चोपड़ा के लिए लखी सावित हुई है नमबर एक पर है प्रणाली राठोर जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ब्यूटिफुल एक्ट्रिस प्रणाली राठोर को हरशद चोपड़ा के साथ सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में काम करते हुए देखा जा रहा है और इसी शो के दौरान प्रणाली उनके लिए लखी सावित हुई है वो ऐसे कि हरशद को प्रणाली के साथ शो में काम करना बहुत अच्छा लग रहा है जिसके चलते वो खुश होकर अपनी परफॉर्मेंस शो में अच्छी दे रहे हैं इसी लिए दर्शक इस शो को और भी जादा मजे से देखना पसंद कर रहे हैं नमबर दो पर है अदिती गुपता दोस्तों अगर आपको साल 2008 में आया शो किस देश में है मेरा दिल याद होगा तो उसमे आपको हर्शद चोपडा के साथ अक्ट्रिस अदिती गुपता भी नजर जरूर आई होंगी जो हर्शद के लिए लखी सावित हुई है क्योंकि इस शो में सिर्फ अदिती की वज़े से हर्शद आज इतनी जादा पॉपलर हुए हैं आज इनहीं किसी अलग पहचान की की सावित हुई है क्योंकि जब से दोनों ने मिलकर वेपना शो में काम किया है तब से ही दर्शक जेनिफर के साथ हर्शद को भी पसंद कर रहे हैं इसलिए दोनों की जोड़ी फैंस के दिलों की उम्मीद और चहीती बन गई है कुमकुमभा के फेम एक्ट्रिस स्रिती जा वो ही एक्ट्रिस है जो एक टाइम पहले हर्शद की गर्फरिंड हुआ करती थी पर वो भी हर्शद के लिए लखी सावित हो चुकी है क्योंकि जब से स्रिती हर्शद की लाइफ से गई है तब से हर्शद को इस बात का सबक मिल कि लाइफ में आगे बढ़ना भी बहुत जरूरी होता है इसलिए स्रिती की वज़े से आज हर्षद अपनी लाइफ में बहुत आगे बढ़ पाए हैं वेल दोस्तों आपको इन अक्टरस में से किसके साथ हर्षद चोपड़ा की जोड़ी देखने में सबसे अच्छी लगती है आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले